हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम एक काफ़ी क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं। ये जो टॉपिक है इसका प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को फेस करना पड़ता है रियल लाइफ ट्रेडिंग में, लेकिन इसके ऊपर बहुत कम लोग बात करना प्रेफर करते हैं, बहुत कम जगह वीडियो ऐसा देखने को मिलेगा। लेकिन हम वही सारे वीडियो बनाते हैं जो कि आपको रियल मार्केट में हेल्प करेगा, जिससे आपको रियल मार्केट में जो प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है वो प्रॉब्लम आगे फेस करना ना पड़े। तो इस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं कि आपको कब PROFIT BOOK नहीं करना है, ये हम बताने जा रहे हैं। हम वैसा पॉइंट फाइंड करेंगे जहां पे अगर आप पहले PROFIT BOOK करके निकल जाते हैं तो आप बहुत बड़ा प्रॉफिट अपॉर्चुनिटी मिस कर दे रहे हैं। इसलिए उस पॉइंट पे हमें होल्ड करना है और हमें अच्छा खासा प्रॉफिट के साथ मार्केट से निकलना है। और एट द सेम टाइम आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि कब हमें अर्ली यानी जल्दी PROFIT BOOK करना और कब हमें होल्ड नहीं करना। मैक्सिमम लोग इसी में कंफ्यूज होते हैं, जहाँ पे उनको होल्ड करना चाहिए वहाँ पे वो जल्दी PROFIT BOOK करके निकल जाते हैं, और जहाँ पे जल्दी प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए वहाँ पे वो रुकते हैं, जो कि पॉजिटिव वाला ट्रेड वो निगेटिव में ले जाते हैं और एज ए रिजल्ट उनको नुकसान उठाना पड़ता है। तो इस कंफ्यूजन का सॉल्यूशन आपको ये वीडियो देखने के बाद कंप्लीट तरीके से समझ में आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको एक पिक्चर दिखाना चाहूँगा। अब देखिए, जब भी ऐसा पैटर्न आपको देखने को मिले, यानी सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना, एक अप ट्रेंड हमें आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप ध्यान देना। अप ट्रेंड हमने आइडेंटिफाई कर लिया, उसके बाद यहाँ पे हमें एक रेसिस्टेंस लेवल यानी एक रेंज बाउंड मूव फाइंड करना, यानी एक लेवल फाइंड करना जहां से प्राइस आपका नीचे आए। उसके बाद हमें एक और क्या फाइंड करना, एक और यहाँ पे हमें ब्रेकआउट फाइंड करना है। जैसे यहाँ पे हम ब्रेकआउट फाइंड कर लेंगे, हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हमारा एंट्री नंबर वन बन जाएगा। अब इसके बाद प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जाएगा और वापस से यहाँ से प्राइस आपका क्या फॉर्म करेगा, लोअर हाई पैटर्न फॉर्म करते हुए प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम मार्केट से बाहर नहीं निकलेंगे, एग्जिट नहीं करेंगे, यहाँ पे हम मार्केट में बने रहेंगे अपने स्ट्रिक्ट एसएल के साथ। और उसके बाद जैसे यहाँ पे वापस से हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, वापस से हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं, यानी हमारा सेकेंड एंट्री यहाँ पे बन सकता है अगर हमने यहाँ पे एंट्री नहीं लिया है तो, नहीं तो आप चाहो तो और क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। इसी तरीके से आपको मल्टीपल अपॉर्चुनिटी आगे भी देखने को मिलेगा जहाँ पे आप मल्टीपल टाइम्स एंट्री ले सकते हैं, या नहीं तो अगर आपने इस जगह पे एंट्री नहीं लिया है तो आपको और भी एंट्री करने का मौका मिलने वाला है, यानी यहाँ पे आप कभी लेट नहीं होंगे, हमेशा आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा प्रॉफिट बनाने का। तो चलिए ये स्ट्रेटजी कौन सा है इसको हम समझते हैं चार्ट पे चल के, जहां पे आपको और क्लैरिटी के साथ सारा कुछ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए।
अगर आप चार्ट पे देखो तो यहाँ पे क्या है, प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जाता हुआ दिख रहा। देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पे आपका क्या फॉर्म किया है, एक रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया। ये जो लेवल है ये रुकावट के रूप में यहाँ पे फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पे हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया और जब हमने इस स्ट्रेट लाइन को लेफ्ट साइड की तरफ ले गए तो हमने क्या देखा कि इससे प्रीवियस भी ये जो लेवल है वो क्या काम कर रहा था, काफ़ी हद तक रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा था। यानी यहाँ पे हमें एक अप ट्रेंड को आइडेंटिफाई किया और उसके बाद हमने एक रेसिस्टेंस लेवल को भी आइडेंटिफाई कर लिया। यानी यहाँ पे हमारा दो स्टेप क्लियर है। यानी सबसे पहले हमें क्या आइडेंटिफाई करना, अप ट्रेंड, उसके बाद हमें क्या फाइंड करना, एक रेसिस्टेंस लेवल। अब उसके बाद हमें तीसरा पॉइंट क्या फाइंड करना है, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके प्राइस ऊपर जाना चाहिए, यानी इसके बाद हमें ब्रेकआउट को भी आइडेंटिफाई करना है। और यहाँ पे जैसे हम ब्रेकआउट को आइडेंटिफाई करेंगे, हम कंफर्मेशन कैंडल के बाद बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। यहाँ पे देखिए ये कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, क्लोजिंग दिया, अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा इसके ऊपर, यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री कर सकते हैं कहाँ पे, बाई साइड की तरफ। अब ये जो पॉइंट है, जो कैंडल का लोएस्ट पॉइंट जो ब्रेक करके ऊपर निकला, उसका लोएस्ट पॉइंट हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। अब इसके बाद प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया है। अब यहाँ से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट किया है, यानी एक हाई यहाँ पे बना है, फिर उससे अगला हाई इससे नीचे, यानी यहाँ पे आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन करते हुए जा रहा है। और नीचे में अगर हम देखें तो यहाँ पे लो बना है, फिर अगला लो आपका यहाँ पे फॉर्म हुआ, यानी लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। तो यहाँ पे हम इस मूव को थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझते हैं, क्योंकि ये मूव समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पे हमने एंट्री ले लिया। अब यहाँ पे हमने क्या देखा कि प्राइस आपका नीचे गिर रहा और प्राइस यहाँ से ऊपर गया और इस तरीके से यहाँ पे नीचे गिर रहा। जब ये कैंडल फॉर्म कर दिया तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल गया, एक हमें इस तरीके का क्या देखने को मिल गया, फ्लैग पैटर्न यहाँ पे हमें देखने को मिल गया है। अब फ्लैग पैटर्न में हमने क्या देखा कि पोल का डायरेक्शन क्या है, पोल का डायरेक्शन अपसाइड है। तो जनरली यहाँ पे जो हमें ब्रेकआउट मिलता है वो अपसाइड की तरफ ही मिलता है, यानी यहाँ पे हम ब्रेकआउट की तैयारी करेंगे। और अगर इस लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके प्राइस नीचे आता है तो यहाँ पे हम एग्जिट कर सकते हैं, यानी यहाँ पे हमें मार्केट से निकलना है, यहाँ पे हमें होल्ड नहीं करना है, ज़्यादा हमें PROFIT BOOK कर लेना या फिर लॉस हो रहा है तो लॉस बुक करके हम एग्जिट कर लेंगे, यहाँ पे आपको मार्केट से निकल जाना है। लेकिन अगर इस पॉइंट को या फिर इस सपोर्ट लाइन को ब्रेक नहीं करता है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने पोजीशंस को होल्ड करेंगे, यानी यहाँ पे हम मार्केट में बने रहेंगे। और उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकला, जैसे ऊपर साइड की तरफ निकला है तो जो लोगों ने यहाँ पे एंट्री लिया है, ठीक है, यहाँ पे आपका बन जाएगा एंट्री नंबर वन। अगर आपने एंट्री नंबर वन मिस कर दिया है तो आपको दोबारा एंट्री करने का मौका मिलेगा, कहाँ पे, एंट्री नंबर टू पे यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हैं। अब जिन लोगों ने यहाँ पे एंट्री ले लिया वो यहाँ पे क्या काम कर सकते हैं, वो यहाँ पे एक और काम कर सकते हैं कि वो एक्स्ट्रा क्वांटिटी अपना ऐड कर सकते हैं, यानी वो कुछ और क्वांटिटी यहाँ पे बाई करके अपने क्वांटिटी को इंक्रीज कर सकते हैं। दो काम यहाँ पे किया जा सकता है।
अब उसके बाद यहाँ पे वापस से प्राइस ब्रेकआउट दिखाया और प्राइस आपका जबरदस्त अपसाइड मूव दिखाया है। उसके बाद यहाँ पे भी क्या फॉर्म किया आपका सेम, यहाँ पे भी इसी तरह का पैटर्न का फॉर्मेशन किया। और यहाँ पे अगर हम इसको देखें तो इस तरह का पैटर्न का फॉर्मेशन किया, यानी यहाँ पे क्या फॉर्म किया, ये आपका पिनेंट पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। तो ये आपका हो गया पिन एंड पैटर्न। और यहाँ पे हमें किसी भी तरफ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे भी हम इंतजार करेंगे, इसके नीचे जैसे ही आया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एग्जिट कर लेंगे, यानी इस लोएस्ट पॉइंट इस लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करके हमने ये लाइन ड्रॉ किया, ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, और इस हाईएस्ट पॉइंट और इस हाईएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। अब प्राइस उसके ऊपर निकला तो हम बाई करेंगे, इसके ऊपर निकला तो हम एग्जिट कर लेंगे, यानी जो भी पोजीशंस हमने लिया था उससे हम बाहर निकल जाएंगे। अब यहाँ पे वापस से ब्रेकआउट देखने को मिला तो इस पॉइंट के आसपास हमारा क्या बनेगा, यहाँ पे हमारा बनेगा एंट्री नंबर थर्ड। जिन लोगों ने एंट्री नंबर वन और टू मिस किया है वो लोग यहाँ पे वापस से एंट्री ले सकते हैं, नहीं तो जिन लोगों ने यहाँ पे या यहाँ पे ऑलरेडी एंट्री ले लिया वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक्स्ट्रा क्वांटिटी अपना ऐड कर सकते हैं। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद प्राइस आपका वापस से ऊपर साइड की तरफ जाता हुआ दिखा और उसके बाद वापस से प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और इन दोनों लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हम इस तरीके से अगर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं तो प्राइस इसके नीचे आता हुआ दिखा। जैसे इसके नीचे आएगा तो इस लेवल के आसपास हम चाहे तो एग्जिट कर सकते हैं, या नहीं तो यहाँ भी चाहो तो आप कंटिन्यू कर सकते हो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के जरिए। तो इस तरीके से हमने आइडेंटिफाई किया कि कब हमें होल्ड करना है और कब हमें PROFIT BOOK करना है, यानी कब हमें मार्केट से निकलना है। ये समझ आपको डेवलप करना होगा मार्केट में, तभी आप मार्केट से मैक्सिमम प्रॉफिट डिराइव कर सकते हैं। और ये प्रॉफिट डेवलप करने के लिए हमें एक चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, वो होगा ट्रेलिंग एसएल, यानी विदाउट एसएल हम कुछ भी काम नहीं करेंगे। इसमें ट्रेलिंग एसएल हमारा सबसे बड़ा सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखेगा, यानी सबसे बड़ा हमें एक राहत प्रोवाइड करेगा, क्योंकि अगर प्राइस ड्रेस्टिकली गिरा, कुछ भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे देखिए एक लार्ज आपका स्पाइक दिखाया नीचे साइड की तरफ, तो यहाँ पे हमें कौन बचाएगा, ट्रेलिंग एसएल हमारे लिए एक राहत वाला काम करता हुआ दिखेगा, हमें एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगा, इंश्योरेंस प्रोवाइड करता हुआ यहाँ पे हमें दिख जाएगा। तो इसलिए इस तरीके से आप डिसाइड कर सकते हैं कहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना और कहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग नहीं करना। इन दोनों जगह पे हमने प्रॉफिट बुकिंग नहीं किया था। क्यों नहीं किया था? क्योंकि यहाँ पे हमें एक पैटर्न देखने को मिला था, कौन सा, फ्लैग पैटर्न, और यहाँ पे हमें पिन एंड पैटर्न देखने को मिला था। दोनों जगह से हमें ब्रेकआउट मिला था, तो हमने यहाँ पे होल्ड करना ज़्यादा बेहतर समझा, हमने यहाँ पे एग्जिट नहीं किया। एग्जिट करने को आप कहीं भी एग्जिट कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि सफिशिएंट प्रॉफिट मिल गया तो यहाँ पे भी आप एग्जिट कर सकते हैं, लेकिन आप प्रॉफिट जो आ रहा है उसको आप क्यों छोड़ेंगे, थोड़ा बहुत आप पॉइंट रिस्क पे जरूर डाल सकते हैं और उसके जगह पे आपको अच्छा खासा रिवॉर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम दूसरा एग्जाम्पल आते हैं, उससे पहले यहाँ पे टाइम फ्रेम बता देना चाहूँगा, इसका इस्तेमाल आप डेली टाइम फ्रेम में ही कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें कैंडल में मैच्योरिटी चाहिए, और मैच्योरिटी इसलिए चाहिए क्योंकि थोड़ा बहुत मैनिपुलेटेड मूव यहाँ से फिल्टर हो जाएगा।
तो इसलिए इसका इस्तेमाल हम डेली टाइम फ्रेम में करेंगे और इसके बेसिस पे आप क्या कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल ट्रेडिंग काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। यानी यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल स्विंग ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग में इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। इसके बेसिस पे intraday trading नहीं करेंगे, इसलिए जो फ्यूचर या फिर ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं वन वीक से ज़्यादा टाइम फ्रेम वाले में, तो फिर स्विंग ट्रेडिंग या पोजिशनल ट्रेडिंग के जरिए आप एफ एन ओ में भी ट्रेड कर सकते हैं अगर स्टॉक्स एफ एन ओ में अवेलेबल रहा तो। वैसे अगर हम कैंपस की बात करें तो कैंपस आपका एफ एन ओ में अवेलेबल नहीं है, बाकी अगर कोई स्टॉक्स एफ एन ओ में अवेलेबल है तो वहाँ पे आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पे हम आते हैं दूसरे एग्जाम्पल पे। दूसरा एग्जाम्पल हमारा कल्याण ज्वेलर्स का डेली टाइम फ्रेम में। यहाँ पे भी हमें क्या फाइंड करना होगा, सबसे पहले एक अप ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना होगा। यहाँ पे देखिए एक अप ट्रेंड बना और यहाँ पे प्राइस आपका एक रेंज के बीच में रुकता हुआ दिखा, यानी सबसे पहला पॉइंट क्या है कि हमें अप ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है। उसके बाद हमें क्या फाइंड करना, एक रेसिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन होना चाहिए जो कि यहाँ पे होता हुआ दिखा है। उसके बाद तीसरा हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें एक ब्रेकआउट चाहिए जहाँ पे हम क्या करेंगे, जहाँ पे हम एंट्री लेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्राइस आपका एक रेजिस्टेंस लेवल का फॉर्मेशन किया। जब इस रेजिस्टेंस लाइन को हमने पीछे भी ड्रॉ किया, देखा कि इससे पहले भी ये रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा था। तो जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, हम इसके आसपास एंट्री करेंगे। क्यों एंट्री करेंगे, क्योंकि ये जो कैंडल आपका ओपन हुआ है वही आपका लो फॉर्म किया। तो जब भी जो कैंडल आपका ओपन और लो दोनों बराबर है, दैट मीन्स टू वहाँ पे बायर्स का स्ट्रेंथ काफ़ी हद तक ज़्यादा है। अगर ऐसा हो रहा है तो हम कंफर्मेशन कैंडल के लिए नहीं वेट करेंगे, अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो हम कंफर्मेशन कैंडल के लिए डेफिनेटली वेट करेंगे। ये चीज़ आपको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और ये सब कुछ धीरे-धीरे आप माइन्यूट डिटेल्स को कब पकड़ेंगे, जब आप मार्केट में ज़्यादा समय देंगे तभी आप इन सारे माइन्यूट डिटेल्स को पकड़ सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पे अगर आप कंफर्मेशन कैंडल के लिए वेट करोगे तो आपको एंट्री थोड़ा सा लेट मिलेगा। तो आप पहले एंट्री ले सकते हैं इन सारे छोटी-छोटी चीज़ों को ऑब्जर्व करके। तो हमारा एंट्री पॉइंट यहाँ पे बनता हुआ दिख जाएगा और उसके बाद प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया और यहाँ पे वही क्या फॉर्म किया, फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। इस लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। प्राइस अगर इसके नीचे आता तो हम यहीं पे एग्जिट कर लेते, लेकिन ऐसा होता हुआ दिखा नहीं है। प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला है और यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे स्ट्रॉन्ग कैंडल है तो यहीं पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ अपना एंट्री लेंगे। तो आपको दोबारा एंट्री लेने का मौका यहाँ पे मिला। अगर आपने पहली बार एंट्री मिस कर दिया, दोबारा आप एंट्री यहाँ पे ले सकते हैं। उसके बाद देखिए प्राइस आपका फिर से और अपसाइड की तरफ गया है और यहाँ पे वापस से आपका क्या फॉर्म किया, वही सेम पैटर्न आपका पीनेंट पैटर्न का भी फॉर्मेशन यहाँ पे करता हुआ दिखा। ये आपका पीनेंट पैटर्न है और इन सारे पैटर्न के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। ये सारा क्रूशियल पैटर्न है जिसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको होना चाहिए। इसके साथ साथ एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि आप इन सारे इंडिकेटर या पैटर्न के बारे में और डिटेल से स्टडी करना चाहते हैं तो हमने इसके ऊपर कोर्स भी डिजाइन किया, आप हमारा कोर्स भी विजिट करके देख सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा, वहां से भी आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पे आपको टेक्निकल इंडिकेटर्स, चार्ट पैटर्न, इन सब में आपको ये सारा पैटर्न के बारे में डिटेल से फ्रॉम बेसिक से लेके सारा कुछ बताया गया। और इसके साथ साथ आपको फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी बेसिक से एडवांस लेवल तक बताया गया। स्टॉक मार्केट के बारे में भी सारा कोर्स है जहां पे बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक बताया गया। हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि वो सारा कुछ देखने के बाद आप एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं और आप स्टॉक मार्केट को कैरियर के रूप में भी बना सकते हैं अगर आप सारे कोर्स को इनरोल कर लेते हैं तो। तो एक बार आप हमारे मोबाइल ऐप पे विजिट करके जरूर देखिए, आपको पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। कुछ भी डाउट हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और इस तरीके से देख सकते हैं जब भी इस तरह का पैटर्न का फॉर्मेशन होगा तो हम इसके लोएस्ट पॉइंट को एज अ ट्रिगर पॉइंट मानेंगे। इसके नीचे आया तो हम क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे, और जब तक इसके नीचे नहीं आया तब तक हम अपने पोजीशंस को होल्ड करेंगे, यानी यहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग नहीं करेंगे, मार्केट से एग्जिट नहीं करेंगे। तो कब आपको होल्ड करना है ये भी समझ में आ गया और कब आपको एग्जिट करना है ये भी आपको समझ में आ गया। इसके बाद देखिए प्राइस आपका और ऊपर साइड की तरफ जाता हुआ दिखा और यहाँ पे भी आपका क्या फॉर्म किया है, यहाँ पे भी आपका एक आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन करता हुआ दिख रहा है। और नीचे में भी हम क्या करेंगे, एक लो आपका यहाँ पे बना, फिर लो यहाँ बना, यानी कोई पैटर्न नहीं बना रहा, एक लो यहाँ पे, एक लो यहाँ पे, एक लो यहाँ पे, यानी ये काफ़ी हद तक एक पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। तो इस तरीके से वापस से अगर हम देखें तो काफ़ी हद तक पिन एंड पैटर्न का ही फॉर्मेशन करता हुआ दिख रहा है। फिर भी यहाँ पे हम इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेंगे क्योंकि ये लोएस्ट पॉइंट यहाँ पे बना है, तो इससे पहले नीचे गया था लेकिन इसके बाद नीचे नहीं गया था। तो जैसे ही इसके नीचे जाता तो हम यहाँ पे एग्जिट कर लेते, लेकिन नीचे नहीं गया तो यहाँ पे भी हम इसको चाहे तो होल्ड कर सकते हैं, या फिर अगर आपको कहीं पे भी मार्केट से डर लग रहा तो एक काम सबसे पहले करना, एग्जिट करना है, यानी एग्जिट बटन आपको पहले दबाना है। अगर आप थोड़े बहुत भी प्रॉफिट में या फिर लॉस में भी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मार्केट में जब आप सेटिस्फाइड हैं, कॉन्फिडेंस है, तो मार्केट में आप बने रह सकते हैं। जैसे ही आपको डर लग रहा है आपको मार्केट से एग्जिट करना है। और देख सकते हैं प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ ही ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हमने जो एंट्री लिया था, हमारा पहला एंट्री जो बनता हुआ दिखा था वो आपका 68 या फिर 70 के करीब आप ले सकते हैं। और यहाँ से ऑल द वे प्राइस आपका 100 के करीब गया, यानी 70 से 100 आप कैलकुलेट कर लीजिए कितना परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे हमें मिलता हुआ दिखा अगर हम पूरे प्रॉफिट लेते हैं तो। लेकिन यहाँ पे अगर आप 80 या फिर 90 पे भी एग्जिट करते हैं तो आपको यहाँ पे लगभग 15% के आसपास आपको आसानी से प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा अगर आप पोजिशनल या फिर स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो। और जनरली जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते हैं वो 15% एनुअली अपना रिटर्न मान के चलते हैं, उतना मिल गया तो वो मोर देन सफिशियंट मानते हैं। तो आपको यहाँ पे कुछ महीनों का ही वेट करने के बाद इतना रिटर्न मिलता है तो वो बहुत ज़्यादा रिटर्न होता है। ज़्यादा हमें लालच भी नहीं करना और हमें बहुत कम रिटर्न भी नहीं लेना, एक सफिशियंट अमाउंट ऑफ रिटर्न की उम्मीद आप स्टॉक मार्केट से कर सकते हैं और इस तरीके से आप स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक बने रह सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा स्ट्रेटजी था जिसके बेसिस पे आपको समझ में आ गया होगा कि कब हमें मार्केट में होल्ड करना है।
और कब हमें मार्केट से एग्जिट लेना है। और ये कॉन्सेप्ट आपको अप्लाई करना रियल लाइफ मार्केट में, तभी आप प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं और लॉसेस को मिनिमाइज कर सकते हैं। सो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।